मैं हूं त्रिशला यादव, आप देख रहे हैं prime tv. रुक करते हैं इस वक्त की खास खबरों का। लखनऊ में बसपा सुप्रीमो मायावती ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मायावती ने राष्ट्रपति चुनाव को लेकर बड़ा ऐलान किया। NDA के उम्मीदवार का समर्थन करने का ऐलान किया और द्रौपदी मुर्मू को बीएसपी राष्ट्रपति चुनाव में समर्थन करेगी। मायावती ने कहा कि बसपा देश की प्रमुख पार्टी है, ये पार्टी दलितों और गरीबों की है। चलिए आपको सुनवाते हैं बसपा सुप्रीमो मायावती ने क्या कुछ कहा है।
हमारी पार्टी ने आदिवासी समाज को अपनी मूवमेंट का खास हिस्सा मानते हुए द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति पद के लिए अपना समर्थन देने का फैसला लिया है और हमने ये अति महत्वपूर्ण फैसला बीजेपी व इनके NDA के पक्ष में नहीं और न ही इनके विपक्ष यूपीए के विरोध में कोई सोच कर लिया है, बल्कि अपनी पार्टी व मूवमेंट को विशेष ध्यान में रखकर ही एक आदिवासी समाज की योग्य व कर्मठ महिला को देश का राष्ट्रपति बनाने के लिए ये खास फैसला लिया है। हालांकि वह कितना फ्रीली होकर वह बिना किसी दबाव के कार्य कर पाएगी, ये तो आगे चलकर समय ही बताएगा। हमारी पार्टी ने।
खबर औरैया से है, जहां बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे पर ACS home Awanish Awasthi helicopter से पहुंचे। जनपद के पुलिस द्वारा उन्हें पुलिस गार्ड सलामी दी गई। इसके बाद पुलिस अधीक्षक, जिला अधिकारी समेत जनपद के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक हुई। साथ ही साथ बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का उन्होंने मुआयना किया। इस दौरान अवनीश अवस्थी ने बताया कि बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का काम 98% हो चुका है और आगामी 10 जुलाई तक पूरा हो जाएगा, जिसके बाद माननीय प्रधानमंत्री जी इसका उद्घाटन करेंगे।
1-2% काम ही बाकी है, तो 10 जुलाई तक हर हालत में कंप्लीट हो जाएगा। पूरे एक्सप्रेसवे का काम लगभग 8 से 10 जुलाई तक पूरा हो जाएगा और सेकंड वीक में ही आदरणीय प्रधानमंत्री जी इसका उद्घाटन करेंगे। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने इसका शिलान्यास 29 फरवरी 2020 को किया था। माननीय मुख्यमंत्री जी का मार्गदर्शन, हमारे माननीय उद्योग मंत्री जी नंदी जी का मार्गदर्शन है, मुख्यमंत्री जी का विजन है कि बुंदेलखंड के लिए एक बढ़िया एक्सप्रेसवे दी जाए। उसी कड़ी में ये एक्सप्रेसवे बनकर तैयार है और जल्दी जो है यहाँ के लोगों के लिए उपलब्ध होगा। इससे न केवल टूरिज्म, इंडस्ट्रियलाइजेशन, लोगों के आवागमन के लिए भी फ़ायदा होगा। और
लखीमपुर खीरी में पूर्व माध्यमिक विद्यालय में सरकारी धन के दुरुपयोग का मामला सामने आया है। बता दें कि विद्यालय की कार्यवाहक प्रधानाध्यापिका पर सरकारी धन के दुरुपयोग का आरोप लगा है और विद्यालय समिति के पूर्व अध्यक्ष पति ने जिलाधिकारी को प्रार्थना पत्र देकर कार्रवाई की मांग की है। जानकारी मिली है कि विद्यालय की जर्जर हो चुकी इमारत में लाखों रुपए के टाइल्स लगवाकर सरकारी धन को नुकसान पहुंचाया जा रहा है और विद्यालय की प्रधानाध्यापिका प्रबंधन समिति के अध्यक्ष रेशमा को गुमराह कर उनसे सरकारी चेक पर हस्ताक्षर करवा धन गबन किया है।
पूरा मामला इसका ये है कि स्कूल में काफ़ी दिनों से बहुत नुकसान पहुंचाया जा रहा है सरकारी पैसे का। तो मैंने इससे पहले भी एक एप्लीकेशन दिया था डीएम साहब को, डीएम साहब को नहीं, शिक्षा विभाग में दिया था, उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई।
सोनभद्र में जिलाधिकारी शैलेंद्र कुमार मिश्र के नेतृत्व में अतिक्रमणकारियों के खिलाफ अभियान जारी है। कोतवाली के सामने दुद्धी बस स्टैंड सहित प्रमुख स्थानों के आसपास हुए अतिक्रमण को प्रशासन ने हटवाया। करीब 3 घंटे तक चले अभियान के दौरान मुख्य मार्ग पर आवागमन रुक रुक कर चलती रही। नगरवासियों का आरोप था कि अतिक्रमण मनमाने तरीके से हटवाया जा रहा है। इस दौरान नगरवासियों प्रशासनिक टीम के साथ धक्का मुक्की भी की। उप जिलाधिकारी ने बताया कि अतिक्रमण हटाने का कार्य आगे भी जारी रहेगा। मुख्य मार्ग से दोनों तरफ 50 फीट अंदर तक अतिक्रमण है और आगे जरूरत पड़ने पर कार्रवाई की जाएगी।
मामला बुलडोजर चला वो सब ठीक है, लेकिन आम जनता का रोष ये है कि पहले जो अतिक्रमण किए हैं सरकारी ज़मीनों पर, पहले उसको हटाया जाए, जो बिल्डिंग बना करके छत ढाल करके लोग हैं, और जो यहाँ का हाथी खाना है और क्या बोलते हैं कानून का मामला है, ये सब पहले उनको देखना चाहिए, तब छोटे वर्ग को झुग्गी झोपड़ी हटाना चाहिए।
कानपुर में प्रदेश सरकार के आदेश और परिवहन विभाग के नियमों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। नौबस्ता और बर्रा क्षेत्र में स्टैंड संचालकों की अराजकता चरम पर है और अवैध वसूली के खिलाफ ऑटो चालक बीच सड़क पर हंगामा कर रहे हैं। आरोप लगा है कि अवैध वसूली के खिलाफ संचालकों को जिम्मेदार अधिकारियों का संरक्षण मिल रहा है। साथ ही ट्रैफिक पुलिस, आरटीओ और स्थानीय पुलिस को संरक्षण अवैध टेम्पो स्टैंड में चल रहा है।
मंत्री योगी आदित्यनाथ ने जो जिला प्रशासन को जो आदेश किया था कि एनएचआई में जो है अवैध टेम्पो स्टैंड जो है बिल्कुल नहीं चलेंगे, उसके बाद भी देखा जाए कहीं ना कहीं बड़ी लापरवाही नजर आती है एसपी ट्रैफिक कानपुर, और उसके बाद देखा है तो आरटीओ का प्रवर्तन दल जो है लगातार एनएचआई पे जो दबिश डालता है, उसके बावजूद भी जो अवैध टेम्पो स्टैंड जो है वो पूरी तरीके से जो कानपुर में सक्रिय है। और इसमें देखा है तो कहीं ना कहीं सफेद पोश नेताओं का संरक्षण पूरा प्राप्त है, क्योंकि इसमें देखा है तो एसपी ट्रैफिक और स्थानीय पुलिस का बड़ा पूरा सहयोग रहता है। कि देखिए पूरा टेम्पो स्टैंड जो है अवैध रूप से पूरा चल रहा है। अपने कैमरा पर्सन कहेंगे पूरा टेम्पो स्टैंड दिखाए कि पूरी तरीके से टेम्पो स्टैंड चल रहा है वो नगर निगम के अंडर में नहीं है। और उसके बाद देखा जाए तो कानपुर में केवल जो है 34 टेम्पो स्टैंड जो है वो पूरी तरीके से जो स्टैंड जो है वो नामनित है। उसके बाद जो सारे टेम्पो स्टैंड अवैध चल रहे हैं। और देखिए स्टैंड के बगल में जो है थोड़ी दूर पर जो है तो चौकी जो है 100 मीटर पर जो चौकी बनी हुई है, अपने कैमरा पर्सन दिखाएंगे चौकी जो बनी पूरी तरीके से चौकी बनी हुई है। और चौकी के बाद जो देखा जाए तो पूरे चौराहे पर जो है ऑटो स्टैंड वालों को देखिए पूरी तरीके से तांता लगा रहता है। यहाँ पे जो सक्रिय दलाल हैं वो पूरा सिंडिकेट बनाए हुए हैं। और पूरी तरीके से देखा जाए तो टेम्पो स्टैंड जो है जो है सफेद पोश नेता चला रहे हैं। कैमरा पर्सन जीतू यादव के साथ उपेंद्र अस्थाना, कानपुर।
बताइए कि विकासखंड म्याऊ में ग्राम आसफपुर में गंदगी का अंबार लगा हुआ है, जहां पर ग्राम प्रधान और ब्लॉक स्तर के अधिकारियों की लापरवाही साफ तौर पर नजर आई है। यहाँ न तो सफाई की व्यवस्था ठीक है और न ही गलियां ठीक है। कहा जा रहा है कि ग्राम प्रधान को साफ सफाई से कोई लेना देना नहीं है। ग्रामीणों ने बताया गांव में बारिश के समय पूरा गांव तालाब हो जाता है और जीवन अस्त व्यस्त हो जाता है और शिकायत के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। इसके अलावा समुदाय शौचालय में दिन भर ताला लटकता रहता है।
नल में पानी ना आया।
नल में पानी नहीं है।
ना आया।
इसकी शिकायत किसी अधिकारी से की थी आपने?
प्रधानों से करी ही और ठेकेदार से करी ही।
अच्छा, उन्होंने क्या आश्वासन दिया?
ठेकेदार ने जाकर एक महीना रुके रहा, एक महीना के बाद में तुम्हारा हम फेस बोरिंग कर देंगे।
अब क्या हुआ?
अब कहा भाई रेनो रहता देखो ना।
नहीं हो पाया।
ताला तो लटका भाई साहब, हम इधर की तो खुली है जैसे कोई गट टूटी है वो, और इधर की कहिया थी जब ताला ना लगाओ तो ये लेते नहीं हो तो फिर हम कहाँ से पानी ये तो कहाँ से लावे, नल है खराब।
इसके बारे में आपने अपने प्रधान से कहा था?
प्रधान से कही हर बार का तो प्रधान आओ तो देखत अपने आप। ये यहाँ पे एते एते खंदक हुई है, एते तो मैंने इन्हें ठाकुर की मट्टी धो के मैंने डाली अपने आप।
और यह केरवा कटरा में आज फिर एक अवैध हॉस्पिटल ने एक महिला की जान ले ली, जहां बच्चे की डिलीवरी कराने आई महिला की डिलीवरी के दौरान मौत हो गई और घटना के बाद हॉस्पिटल संचालक स्टाफ सहित मौके से फरार हो गया। गुस्साए परिजनों ने हॉस्पिटल का घेराव किया। घटना की सूचना पाकर थाना अध्यक्ष एरवा कटरा फोर्स के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और परिजनों को समझाने का प्रयास किया। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर कब स्वास्थ्य विभाग के आला अधिकारी अवैध रूप से चल रहे हॉस्पिटल पर एक्शन लेंगे।
सर मेरी बीवी की 2 बजे तबीयत खराब हुई, डिलीवरी केस था, हम ले गए, बच्चा होने की था। ठीक है सर जी, लेके आए तो डॉक्टर साहब ने भर्ती किया, 40,000 रुपये मांगे, मैंने कैश किया उनको। उसके बाद उनने बच्चा करने के बाद हमसे कहा ले जाओ, हम घर पे लेके गए और वहाँ ले नहीं पाए, रास्ते में ख़त्म हो गई। बीवी लेके आए, डॉक्टर साहब का कोई पता नहीं है यहाँ पे।
किस हॉस्पिटल में लेके आए आप?
किसना हॉस्पिटल, ये इंटर कॉलेज के पास।
किस जगह है ये? गांधी इंटर कॉलेज के पास।
जी जी।
गाजियाबाद के खोड़ा में फिर आग का तांडव दिखाई दिया। आग की चपेट में 7 से ज्यादा व्यक्ति आ गए। एक ही परिवार के 3 लोग बुरी तरह झुलस गए और सभी लोगों की हालत गंभीर बनी हुई है। वहीं मुख्य अग्निशमन अधिकारी सुनील कुमार सिंह ने बताया कि आग लगने की वजह से गैस रिफिलिंग बताई जा रही है। घायलों को खिचपुड़ी दिल्ली के लाल बहादुर शास्त्री अस्पताल में इलाज के लिए भेजा गया।
एक्चुअल में हम सभी अंदर बैठे हुए थे, अकस्मात एकदम आग की लो निकली है और जो भी उसमें बच्चे बड़े जो भी उसकी चपेट में आए वो सभी जल गए हैं। तकरीबन 7-8 लोग जल गए हैं। 2 बच्चे हैं छोटे छोटे, एक ट्रैक्टर वाला ड्राइवर था वो है, और 2 अपना जो मालिक है उसका बेटा है, उसकी बेटी है, ये सभी लोग जले हैं। अभी क्लियर कंफर्म नहीं हो पा रहा कि मामला क्या था और कैसे आग लगी है, क्या हुआ है, लेकिन जो प्रतीत हो रहा है वो ये है कि सिलेंडर की आग है ये।
ये 7:53 पे सूचना मिली कि संगम पार्क में आग लगी है। तत्काल फायर ब्रिगेड वैशाली से गाड़ियां आई। यहाँ देखा गया कि भूतल पर स्थित एक परचून की दुकान थी अशोक नाम के आदमी की, और उसी में जो है आग लगी हुई थी और बाहर उसके दुकान के सामने कुछ लोग खड़े थे। जैसा कि अभी प्रथम दृष्टया जांच से लग रहा है कि वो गैस सिलेंडर की रिफिलिंग का काम कर रहे थे। अचानक गैस सिलेंडर से बहुत तेज लपट निकली और सामने जो दुकान के सामने खड़े थे उसमें 4 लोग जो है आदमी और शायद बताया जा रहा है 2 बच्चे भी झुलस गए हैं, जिन्हें हॉस्पिटल पहुंचा दिया गया है और आग को पूरी तरह बुझा दिया गया।
मुरादाबाद के मुंडा पांडे थाना क्षेत्र के दौलारी गांव में अज्ञात चोरों ने 3 घरों को अपना निशाना बनाया, जिसमें अज्ञात चोर 3 घरों से हजारों रुपए की नकदी और सोने चांदी पीतल के बर्तन और जरूरी सामान चुराकर फरार हो गए, जिसमें कुछ सामान जंगल की तरफ ग्रामीणों ने बिखरा हुआ पाया। फिलहाल पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और जांच में जुट गई है और जल्दी शातिर चोरों को गिरफ्तार कर कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
चोरी हो गई रात हमारे घर और सामान चला गया है, उसमें कुछ पैसे वैसे जो सही के बर्तन थे वही पीतल के और तांबे के बर्तन चले गए और पैसे वैसे थे कुछ उसमें।
हम्म। अच्छा, कितने की चोरी हो गई होगी लमसम? कितनी नकदी चली गई, कितने का सामान चला गया, कितना जेवर गया?
लमसम ऐसा मान लो करीब 35,000 का लपेट है।
हरदोई में गौ हत्या के मामले में पुलिस ने एक्शन लिया है। सांडी पुलिस ने पीड़ित की शिकायत के आधार पर शिकायत दर्ज कर लिया है। मामले में एसएसपी पूर्वी अनिल कुमार यादव ने कहा कि शिकायत दर्ज कर ली गई है और दोषियों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
मोनू और उनके साथ उनका भाई मोनू, उनके बाप मान सिंह।
और? हम्म। अच्छा, गाय आपकी पालतू थे?
गाय हमारी पालतू हती बाबू
कई क्या हुआ था?
जी। हमारे घर में शादी हती, हम हमें चौथ करवाई के रहे, अबे हमने भेजी पाओ तो ले गाय मालूम वो मार दई, तब हम देखा नहीं गाय आए, देखी आई हमारी गैया।
हम्म।
मामला थाना सांडी का है, जिसमें रामचंद्र सना पुतई निवासी आदमपुर ने प्रार्थना पत्र थानाध्यक्ष को दिया है, जिसमें उन्होंने आरोप लगाया है कि उनकी गाय पड़ोस में मान सिंह के खेत में चली गई थी। उनके बेटों ने और उन्होंने मिल करके उसको भाला मार दिया, जिससे गाय की मृत्यु हो गई है। पुलिस को उन्होंने सूचना दिया है, उचित धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया जा रहा है, आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है।
खबर मैनपुरी से है, जहां के कुरावली तहसील के गांव गणेशपुरा में बहादुर सिंह फौजी के खेत में खेत की समतलीकरण के दौरान 3000 से अधिक वर्ष पुराने हथियार निकले हैं। खेत के मालिक ने इसकी सूचना प्रशासन को दी। मौके पर पहुंचे एसडीएम ने जमीन से निकले पुराने हथियारों को कब्जे में लेकर पुरातत्व विभाग को सूचना दी। इन हथियारों की संख्या 39 है और उसका वजन 40 से 50 किलो के बीच में है। तो वहीं गांव के प्रधान प्रतिनिधि ने कहा कि पुरातत्व विभाग की टीम भी जांच के लिए आई हुई है, जांच के बाद ही पता चलेगा कि किस युग के हथियार हैं।
पाषाण काल में जो लड़ाइयाँ होती रही उसके यूज़ करने का सामान, जैसे भाला है, तीर है, ऐसे कुछ मतलब नुकीले सामान है।
तो ये प्राप्त कैसे हुआ ये?
ये खुदाई के दौरान ये मतलब खेत को प्लान कराया जा रहा था,
उसी खुदाई के दौरान ये सामान मिला है। अच्छा, तो कितना कितना होगा इसका वजन, कितना होगा सामान,
ये मिला है। ये करीब 40-45 के आसपास होगा।
हमने भी सुना था, मैं भी आए, बहादुर सिंह के खेत में निकला है ये नहीं मालूम, बताते 300 साल पुराना है। और एसडीएम साहब भी आए थे, वो ले गए, 39 निकले। वो भाला थे क्या थे वो चीज़ को हमें जानकारी नहीं है।
लगभग कितना वजन होगा उसका,
उसका वजन होगा करीब 40 किलो।
और ये कब निकली?
ये कल निकली है।
अब सामान अब न मालूम पुराना है, वो जो है वो दे दिया, वो रख दिया है।
क्या क्या लगता क्या है वो?
भाला है और एक कतारी उतारी जैसी है।
ये कब हुई थी खुदाई?
कल
अच्छा, ये इसका प्रशासन को आपने संज्ञान करा दिया है, एसडीएम साहब सामान लिए आए हैं, तो क्या कह रहे थे एसडीएम साहब?
ऐसे पूछ रहे थे, वो निकला है तो निकला है, वो मंदिर में रख दिया था। मैंने कि ठीक है, जो जितने का होगा उसमें मंदिर में लगा देंगे लोग, जो ले आए तो दे दिया।
अब तक की खास खबरों में इतना ही। देश दुनिया की ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।